हम लोगों ने लास्ट वीडियोज़ में आपकी 13.1 स्टार्ट कर दी थी। फिफ्थ क्वेश्चन तक आप हमने डिस्कशन डिस्कस कर लिए थे। Now we will start from question number six. Page number one zero seven निकालेंगे। Question number six, exercise 13.1। A man earn rupees 1800 per month. His wife earns rupees 1500 per month. Find the ratio of the man's income to wife income, wife income to total income of the two, wife's incomes to man income. देखिए बच्चे, आपको मैंने लास्ट में बता दिया था लास्ट वीडियो में कि किस तरीके से हम ratio को फाइंड आउट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब आपको ये कह रहा है कि मैन की अर्निंग दी गई है one eight zero zero per month और आपको क्या निकालना है, ratio मैंस इनकम। पहले आप लिखेंगे मैंस इनकम कितनी है, मेंस की इनकम आपको क्वेश्चन में कितनी दी गई है, रुपीज़ वन एट ज़ीरो ज़ीरो। और, और वाइफ की इनकम आपकी कितनी है, wife's income is equal to you have given rupees one five zero zero. ठीक है, अब आपको इनकी ratio निकालनी है। तो मैन की आप लिखेंगे ऊपर वन एट ज़ीरो ज़ीरो और वाइफ की लिखेंगे one five zero zero. First part, six का फर्स्ट पार्ट। ठीक है, अब आप क्या करेंगे, इसको थ्री से डिवाइड कर देंगे। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गई, थ्री सिक्स जा आपका हो गया कितना, एटीन अपॉन फिफ्टीन हो गया। थ्री सिक्स जा एट, डिवाइड कर देंगे ऊपर नीचे थ्री से, तो थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो आपकी ratio हो गई six ratio five. First part. ठीक है, इसका फर्स्ट पार्ट। सेकंड क्वेश्चन, इसका second part, wife income to the total income of the two. अब आपको वाइफ की इनकम कितनी दी गई है, वन फाइव ज़ीरो ज़ीरो। ठीक है, अब आपको क्या निकालना है इसमें, वाइफ की इनकम और दोनों की इनकम के टोटल की ratio. तो आप देखिए आप इसमें कैसे निकालेंगे, ये होगी आपकी वाइफ की इनकम हो गई फिफ्टीन, वाइफ्स इनकम हो गई आपकी कितनी वन फाइव ज़ीरो ज़ीरो, और total of, total of two कितने हैं, कैसे करेंगे, फिर वन फाइव ज़ीरो ज़ीरो और वन एट ज़ीरो ज़ीरो को ऐड करेंगे तो आपका आएगा three three zero zero rupees. तो अब आपको ratio निकालनी है, वाइफ की इनकम को ऊपर लिखेंगे वन फाइव ज़ीरो ज़ीरो और जो उन दोनों की है उसको लिखेंगे three three zero zero. Zero से ज़ीरो कैंसिल हो गई, फिफ्टीन अपॉन थर्टी थ्री को ऊपर नीचे हम लोग किससे डिवाइड कर देंगे, थ्री से, तो ये आपका आ जाएगा फाइव अपॉन इलेवन। तो इसकी ratio हो गई आपकी फाइव ratio इलेवन। आई बात समझ में? इसका second part. Third part, wife income to men's income. Wife की इनकम कैसी है बच्चे, देखिए क्या दी गई है, वाइफ की इनकम आपको दी गई है वन फाइव ज़ीरो ज़ीरो और मेंस की इनकम है आपकी One eight zero zero. जो हमने ये फर्स्ट क्वेश्चन किया है उसका उल्टा कर देंगे, ठीक है। इसमें आपको ऊपर लिखना है वाइफ की, तो ज़ीरो से ज़ीरो कटी, फिफ्टीन अपॉन एटीन को ऊपर नीचे थ्री से डिवाइड कर दिया। जब हमने इसको डिवाइड किया तो कितना आया, फाइव अपॉन सिक्स, तो ये हो गई फाइव Ratio six. ये होगा आपका हो गया question number six complete. Now we will see question number seven. Length and the breadth of the field is 35 meter and 20 meter respectively और find the ratio of the length of the breadth. आपको क्या दी गई है, एक फील्ड की लेंथ और ब्रेड्थ और उसकी आपको Ratio find out करनी है। तो आप लिखेंगे, लिखेंगे length of, length of field, how much you have given, 35 metre, और ब्रेड्थ कितनी दी गई है, breadth of field you have given 20 metre. So their ratio, ratio हम निकालेंगे किस तरीके से, आपको इन दोनों की Ratio निकालनी है 35 अपॉन ट्वेंटी। अब इसको बच्चे ऊपर नीचे 5 से डिवाइड कर दीजिए तो आपका आ जाएगा 7 और 4, तो इसकी Ratio हो गई सेवन Ratio फोर, ठीक है। Question number seven, seven ratio four. Now question number eight, find the ratio of eighth question में बच्चे आपको चार पार्ट दिए गए हैं, चारों की आपको Ratio निकालनी है। देखिए आपका एट्थ का फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, एट्थ के फर्स्ट क्वेश्चन में है nine metre, nine metre to two hundred centimetre. इसकी आपको क्या निकालनी है, Ratio. देखिए 9 मीटर का मतलब हो गया 900 सेंटीमीटर, यूनिट सेम करनी होती है तब निकालते हैं। ये आपका हो गया 200 सेंटीमीटर, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गई, नाइन Ratio टू, इसकी हो गई आपकी नाइन Ratio टू, एट्थ के फर्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। एट्थ का सेकंड है 25 पैसा टू रुपीज़ वन। देखिए 25 पैसा का मतलब क्या हो गया बच्चे, 25 पैसे को तो एज it is लिख देंगे, 1 रुपीज़ में होता है आपका 100 पैसा। दोनों की यूनिट सेम करनी होती है जब आपको Ratio निकालनी है, मैं पहले आपको बता चुकी हूँ। 25 को 100 को जब हम लोएस्ट में करेंगे तो आपका आएगा one upon four, it means one ratio four. आई बात समझ में? इसका सेकंड पार्ट ही हो गया आपका वन Ratio फोर। ए, थर्ड पार्ट देखिए, थ्री आवर्स, थर्ड पार्ट में है three hours to fifty minute, इनकी आपको Ratio निकालनी है, ठीक है। तो आपका थ्री आवर्स का मतलब हो गया थ्री इंटू सिक्सटी, क्योंकि वन आवर में कितने हैं सिक्सटी, तो थ्री में मल्टीप्लाई कर देंगे अपॉन फिफ्टी, तो ये हो गया आपका वन एट्टी अपॉन फिफ्टी। आई बात समझ में?
तो आपका अब आप क्या करेंगे इस क्वेश्चन में, देखिए वन एट्टी अपॉन फिफ्टी तो आपका हो गया ज़ीरो से zero cancel, eighteen ratio five, क्योंकि एटीन और फाइव किसी की टेबल में एक भी टेबल, एक की टेबल में नहीं आते, तो Ratio होगी eighteen upon eighteen ratio five. अब देखिए इसका third part, fourth part, fourth part में आपको दिया गया है बच्चे, फोर्थ पार्ट में दिया गया है five K G to two fifty gram, five K G to two fifty gram. देखिए अब आप क्या करिए, के जी को ग्राम में बदल दीजिए, फाइव के जी में आपके हो जाएंगे फाइव थाउजेंड ग्राम, ठीक है बच्चे, और ये हो गया टू फिफ्टी ग्राम। अब आप इनकी Ratio निकालिए। अब ज़ीरो से आपका एक ज़ीरो कैंसिल हो गई, ट्वेंटी फाइव, और इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपकी इसकी Ratio आएगी ट्वेंटी अपॉन वन, यानी कि ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से फाइव हंड्रेड ट्वेंटी टाइम डिवाइड होता है। कैसे देखिए, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, ज़ीरो का ज़ीरो, तो इसकी Ratio हो गई ट्वेंटी Ratio वन। आई बात समझ में? अब देखिए इसका फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन में आपको दिया गया है forty five second to one minute. बच्चे Ratio में निकालने के लिए पहले यूनिट सेम करेंगे। फोर्टी फाइव सेकेंड को तो एज it is लिख दीजिए, वन मिनट में आपके होते हैं सिक्सटी सेकेंड, दोनों की यूनिट सेम कर ली। अब आप इसको ऊपर नीचे फिफ्टीन से डिवाइड कर दीजिए, कितना होता है देखिए, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, तो ये हो गया आपकी थ्री Ratio फोर। ठीक है, इस क्वेश्चन का फिफ्थ पार्ट। सिक्स पार्ट है थ्री डेज, सिक्स्थ पार्ट आपको दिया गया है three days to three weeks, three days to three weeks. अब देखिए बच्चे, थ्री डेज़ को तो आप ऐसे ही रहने दीजिए क्योंकि डेज़ आपकी छोटी यूनिट है, और थ्री वीक यानी कि वन वीक में हो गया आपके सेवन, तो इसमें हो जाएंगे सेवन, थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, three upon twenty one. Three और ट्वेंटी वन को जब आप करेंगे वन आपका आएगा one ratio seven, one upon seven. Three से इसको कैंसिल करेंगे तो आपका आएगा वन अपॉन सेवन, तो वन Ratio सेवन। ठीक है, ये आपका हो गया question number eighth complete. Question number nine देखिए, the ratio of the height of Rohit and Mohit is four ratio three. आपको Ratio दी गई है, क्या दी गई है, ratio of, uh, Rohit and Mohit. Rohit and Mohit की आपको Ratio दी गई है कितनी, फोर Ratio थ्री। अब आपको मोहित की हाइट दे रखी है और आपको रोहित की हाइट निकालनी है। ठीक है, अब देखिए, अब इनकी हो गई ratio of Mohit and Rohit height, ये आपकी हो गई फोर अपॉन थ्री। ठीक है, अब आपकी रोहित की कितनी है बेटा, रोहित की निकालनी है, है ना, मोहित की दी गई है, तो आप मान लीजिए एक्स, यहाँ लिख लीजिए let height of हाइट ऑफ किसकी निकालनी है आपको, रोहित की। Let height of Rohit is equal to x, हमने एक्स मान ली। Four upon three up, four upon three is equal to x upon one, कितनी दी रखी है आपको, वन अपॉन फाइव, ठीक है। अब इसको Ratio में लिखेंगे। एक्स को फाइंड आउट करने के लिए बेटा हम लोग इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। थ्री को एक्स से किया थ्री एक्स हो गया, और वन पॉइंट फाइव को हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। Three x is equal to आ जाएगा सिक्स, क्योंकि पॉइंट हट जाएगा तो एक्स आपका आ जाएगा सिक्स अपॉन थ्री, तो ये आ गया आपका टू। तो आपकी रोहित, आंसर कितना हो गया, रोहित की जो हाइट आ गई वो आपकी आ गई टू, किसमें दी गई है यूनिट आपको सेंटीमीटर, मीटर में सॉरी, तो आपकी हाइट आ गई टू मीटर, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टेन सेम वैसी है जैसे हमने नाइन में किया है। Rekha and Ruby have some money, the ratio of their money is five ratio six. Rekha और रूबी की जो आपको दी गई है क्या, रेखा एंड रूबी की जो Ratio दी गई है, रेखा एंड के पास कुछ money, the ratio of their money, ratio of Rekha and Ruby's ratio of money कितनी दी गई है, Ratio ऑफ मनी आपको दी गई है बच्चे, ये आपको दी है फाइव Ratio सिक्स, तो आप इसे लिखिए five upon six is equal to, अब किसकी दी गई है आपको, रूबी की दी गई है, तो ये पहली जो है फाइव किसकी है, फाइव आपकी रेखा की और रूबी की, ये आपकी हो गई रेखा की और ये हो गई रूबी की, ठीक है, Ratio. और आपको रूबी के पास कितने हैं, रूबी के पास हैं वन ट्वेंटी रुपीज़। देखिए रूबी की हमने वन ट्वेंटी है, तो लेट, इसमें आप लिखिए let money of what, money of Rekha, इसमें भी वही करेंगे, एक्स मान ली हमने, एक्स ए बी कुछ भी मान सकते हैं, यहाँ लिखिए एक्स, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, five into one twenty is equal to six into x, तो ये इतना हो गया, ट्वेल्व फाइव जा हो गया sixty, zero is equal to six x, तो एक्स हो गया आपका सिक्स हंड्रेड अपॉन सिक्स, तो ये हो गई आपकी हंड्रेड रुपीज़। तो आपके पास किसकी निकालनी थी आपको, money of, money of Rekha, money of Rekha is equal to hundred rupees. आई बात समझ में बच्चे? तो इस तरीके से आपकी एक्सरसाइज 13.1 कंप्लीट हो गई, ठीक है। इसको आप अपनी बुक कॉपी में कंप्लीट कर लीजिए।